हलो दोस्तों वेलकम टूट ट्रेडिंग जर्नल आज मैं आपको जिरोधा का टुटोरियल बताऊंगा कैसे आप इस प्लेटपॉम को यूज कर सकते हो हर एक चीज में अपने बेजिक चम्स में सिखाऊंगा चार्ट भी होगे बेजिक चम्स के तो मेंक शिर आपके पास ताइ फ़ेजन गलिट ने अब यहां पर आपको सेटिंग मिल सकते हैं आप अपने फ्रेंट को भी इनवाइट कर सकते हो है अब यह है सथाँ और यह है आपकी वाचलिट यहां पे आप अप सु सब्सक्राइब करके जैसे अगर सर्च किया मुझे रिलाइंस में डालना है तो यह रिलाइंस आप आ गया है सब्सक्राइब करते हो और अगर आपको चार्ट देखना है तो आप यहां क्लिक कर सकते हो तो लेटल्स के यहां फे सिभल है कि अगर आपको डायरेक्ड ये सेल करना है जैसे मुझे अगर रिलाइंस का फीचर करना तो लिए आपका यह और लुकिक करना है और यह आपकी डिट्येल्स आ गई आपको और्डर में डिटेल में समझाऊंगा तिलहाल आप वाच लिस्ट के बारे में जान लेते हैं यह आपको अमांट डिख रही है वह लाच ट्रेडिंग और यह परसेंटेज चेंज वर आपको यह सेटिंग करनी है अब इधर पर आगे ओपनिंग प्राइस प्राइस एक से लिए पर्सेंटेज जो भी आपके इसाब से आप यहां पर शेट कर सकते हो अब चलिए बात कर लेते हैं और गर अपको कुछ और करना है जिससे कि अगर बुझे रिलाइंस पर कुछ बाइं करना है ठीक है तो अब तीन टाइप के ओडर होते हैं रेगिलर कवर और अपर मार्गेट और रेगिलर आप तभी डाल सकते हो जब मार्केट ओपन है तो कि व्युवर्पिरोंट को जाएगा उंत्व हो जाएमार्केट जिसे कि यह दो इख रहे हैं मार्केट कका मतलब जो मार्केट प्राइस है अभी ऑफ धिके रहा है यह सब्सक्राइब आपको बाई कर लेगा अगर आप लिमिट हर्द करते हो अगर आपको जैसे तब है अभी अगर यह प्रैस प्रैज जो अगर यह मार्केड प्राइश कुन चैज करना है तो तो यह 2640 पे पहुँचके 2642 की अमाउंट पे वो बाई कर लिए आप कोई भी अमाउंट सेट कर सकते हैं और SLM में क्या होता है यह क्या है कि जैसे मुझे 2700 पे ही बाई करना है सबसके 2600 कि प्राइस पर जैने जब यह मार्केट प्राइस पहुंच जाएगा औा इसलिक और पर में निशल्ड नहीं मिलता, stop limit आपको सभी यूज करना है, जब आपको specific amount पे ही buy करना है, stop loss amount कभी-कभी execute नहीं होता, अगर market काफी volatile है, SLM आपका execute हो ही जाएगा, mostly, और long term की बार करें, अगर आपको overnight से ही, overnight आपको stock hold करना है, तो आप long term पे click कर सकती हो, तो आप सारी features के fame available है, तो एक extra चीज है, वो है GTT, अब GTT की बात करते है, GTT होता क्या है, good tilt triggered order, मतलब, जैसे कि आपने ये price पे buy किया है, stop loss आप इधर ही डाल सकते हो, जैसे minus 2 का मुझे stop loss रखना है, और target मुझे जाए 1-2 का जाने की 4%, ठीक है, अब ये हो जाने के बाद, जब आप buy का button क्लिक करोगे, तब ये automatically minus 2 का stop loss भी लग जाएगा, और 4% का target भी, मतलब ये जब amount के ऊपर 4% अगास जाएगा, तो वो amount आपका target हो गया, वो square up हो जाएगा, अगर minus 2 मतलब नीचे अगर गया 2%, तो automatically आपका stop loss लग जाएगा, और आपका execute हो जाएगा, आपको 2% का loss लग जाएगा, ठीक है, और GTT order आप मार्केट जब चल रहा है, तब ही आप रख सकते हो, ये चीज़ आपको ध्यान लखने पड़ेगी, कवर ओडर ये होता है कि आपको stop loss trigger price डालनी होती है, और आप का automatically market price पे stop loss लग जाएगा, जैसे मैंने 2640 पर अगर मैंने buy किया है, और मैं चाहता हूँ मेरा stop loss हो 2600, तो जैसे ही 2640 मैंने limit order लग्स दिया, 2600 पर अगर वो पहुंच जाता है, तो मैरा automatically execute रहा जाएगा, मुझे कुछ percentage का loss होगा, लेकिन मैं safe रहूँगा, आप कोई भी amount रख सकते हो, अपने percentage risk to reward ratio भी हिसाब ते, तीसरा हो गया after market order, ये order वो होता है, जो आप market close होने के बाद रख सकते हो, overnight के लिए, तो intraday अगर आपको set करना है, तो अगले ही दिन जैसे market open होगा, अगर आपके price पे आपको shares मिल जाते हैं, तो वो intraday के लिए आप use कर सकते हो, at the end of the intraday वो वापस square up हो ही जाएगा, आप अगर manually नहीं करते हो, और long-long तो मैंने बताई है, ये overnight और आप holding की तरह आप रख सकते हो, इसमें भी stop loss और stop loss market का आपको features मिल जाएगा, ठीक है, और आप immediate और cancel का ये आपको एक बता जिते हो, immediate क्या होगा, जैसे ही 2640, अगर मैंने ये order रखा, कल सुबह होते ही, अगर amount 264 हुई, 2640 पे मुझे एक share मिल गया, तो मेरा ये order execute हो जाएगा, अगर नहीं मिला तो ये cancel ही हो जाएगा, फिर कोई मतलब नहीं अगर इससे सफ्टे में मिले या इससे मेहंगे में मेले, ठीक है अगर आपको ये buy से sell पे करना है, अगर आपको short करना है तो आप इसे toggle कर सकते हो, ये हो गया आपका short का order किसी में भी, ठीक है, अब मैं आपको कुछ features के बारे बता जीता हूँ specific stocks के लिए, और जैसे ये reliance है, अगर मुझे इसको pin करना है, यहाँ पे stop menu पे, तो आप 2 stocks को यहाँ पे pin कर सकते हो, जो आपको visible रहेंगे किसी भी screen या settings पे, तो जिसके ये मैंने 1 पे रख जिया, तो reliance 1 पे आगया, अब मुझे बाल कृषना चाहिए, तो ये second पे यहाँ पे मैं stock add कर सकता हूँ, ये आपके मर्जी के हिसाब से आप कुछ भी यहाँ दो, दो ही pin कर स अब इसनी बात चाहिए, तो create alert, ये बहुत important features है, जैसे कि आपको अगर खुद को remind करना है, कि मुझे ये nifty, 50, broke, resistance, अगर resistance support कुछ भी break करता है, कोई भी amount, अगर मुझे ये alert चाहिए, कि notification, कि मुझे कोई order specific price मैं जब market को एक बाई verify करने के बाद रख सकूँ, तो ये आप इधर amount रख सकते हो, कि मुझे अगर 17,800 के उपर एक resistance ब्रोग करता है, तो मुझे ये अपने mobile पे या फिर, अगर screen on हो और laptop गी, तो ये मुझे alert देगा, आप greater than, less than, ये कुछ भी आप setup कर सकते हो, बहुत ही अच्छा feature है, ये मुझे काफी ज़्यादा परसें है, क्योंकि आपके watchlist में अगर 10 टॉक लगे हुए हैं, अगर 10 में से तीन के chances हैं काफी, कि अगले ही दिन हो जाएं, और आप monitor नहीं करना चाहते हो, आप और भी काम कर सकते हो, अगर रख सकते हो, अब ये तीन को एक view दे सकता है, तीन मिनिट, 5 मिनिट, 15 मिनिट, 30 मिनिट, 1 आवर, 1 डे टाइम फ्रेम, कुछ भी हो, अब बात करते हैं, menu speed, ये है, dashboard हो गया है, कितना margin आपका available है, opening, closing, balance, basic चीज आप इदर जान सकते हो, अगर बास्केट ये होता है, कि अगर मुझे एक ही साथ, पांच चे स्टॉक, अगर इसकूर करना है, मैं बास्केट ओडर का यूज कर सकता हूँ, ये ये यूज कर सकता हूँ, जैसे ABC, ये मैंने नाम दे लिया, बास्केट ओडर का, अब मैं इसमें कितने भी स्टॉक डाल सकते हो, अपनी रिक्वार्मेंट के साथ, जिसे रिलाइंस इंप्रा हो गया, इमेडियेट कैंसल कुछ भी करके, आप पांच-छे स्टॉक डाल सकते हो, एक ही साथ में ये एक्जिक्यूट हो जाएगा, दूसरा है SIP, अगर आपको क सब्सक्राइब करें को जितने भी आपने अलर्ट यहां पर यहां से भी आप कोई स्टॉक सब्सक्राइब हो गया, यह यहां पर आप सेट कर सकते हो, अपनी अमाउंट रख भी डेटर लेस दन जो भी कंडिसेंस आपको लखने है, अपनी ग्लोजिंग जो भी हो, और आप सब्सक्राइब कर सकते हो, अब अगर आपको इन में से कोई डिलीट करना है, तो यहां पर एक से कैंसल करके इलीट कर सकते हो, अगर आप कोई भी स्टाइब कर रहे हो, तो यहां पर आप विजिबल कर सकते हो, यहां पर आप कर सकते हो, यहां पर आप कर सकते हो, यहां पर यहां आप अपने पोजिशन जो इंट्राडे या फिर और ऑप्शन जो आपने पोजिशन ले रखी है वह सारी और विजिबल आपकी ऑप्शेंज में होगी फंट की बात करें तो आप फंट को सकता हो इस मेनु में आप यूपी आइज जरहे या फिर नेट बैंकिंग में भी आप add funds करके आप अपने हिसाफ से funds डाल सकते हो और withdraw भी आप कर सकते हो अब बात कर लेते हैं apps की अब यह जो basic apps है अगर आपने कोई zero data related कोई भी app हो जो आपने subscription लिया है या फिर जो free में available है तो वो आप इधर से अगर आपको वो cancel करना को आपoni खर करके और छार्ट की वारे में अगर आपको कोई भी चीर अक्set करना है तो बारे कर सकते हुँ यहां पर क्लिक करके लों है जर्वार में लडगी चात Huge और यहांसर वियन ज ata कि अभी आ गया कि अब मैं सारे कि अगर आपको बताता हूं कि कैसे अगर आपको स्टॉप करना है तो यहां प्यांपे आप क्लिक कीजिए कोई और अगर स्टॉप चाहिए जैसे अगर आप टाइम फ्रेम चेंज करना साथ हो तो आप यह उपर से भी चेंज कर सकते हो और नीचे आपको शॉट कर्स भी मिल जाएंगे यह आपके वन में तक का टाइम प्रेम आपको एक्सेस लेगा अगर आपको चार्ट चेंज करना है केंडल स्टिक से आपको कोई लाइन करना है तो आप आपको किसी के साथ कर सकते हो करना चाहाएं तो फिर आप बात कर लेते हैं इंडिकेटर्स की ठीक है अब इंडीकेटर में अगर आपको एक्वित्स का इसवग्रिवाट करेंश है और अगर आपको मुविंग एवेज रखनी है कोई भी आपको स्टॉक आपके अनलिसिस के रिशाथ से आधी दर ऐसे एड़ करते हो नम्बर अगर आपको इंडिकेटर की सेटिंग चेंज करनी है तो बाजो में यह सेटिंग का सिंबल हो गया टायल कलर अवरेज जो भी आपको सेटिंग वह इधर भी आपको जाएगी और यह है हाइड करने का सिंबल अगर आप एंपरररी हाइड करना क्यों तो आई पे क्लिक कर सकते हो और आरटाई में भी सेम अगर आप किसी चार्ट को एक्सपांड करना चाहते हो तो आरे साइप आ दो पार कर लीकिष measurement करेंज्समें क्या है अगर कोई प्रेफिरंस है आउत में अगर बूल मार्कित है तो मैं आपको exam करके दौर पर यह simple 9 moving average की मुझे एक template बनानी है तो यह मैंने save किया ma9 तो इधर लिखिया और मैंने यह सेव कर भी automatically यह इधर आ चुखा है अगर आप next time पर आपको कोई pattern या analysis करना है तो आप को इधर क्लिक किया अगर कोई और चाहिए या आपके इंडिकेटर सारे आगे बहुत ही easy और smooth हो जाता है अगर आप मैं इसलिए जिरो ताफ प्रिफर करता है तो अगर आपको basic in में से किसी को default set करना है जैसे कि मैंने इसको अगर मैंने default set करना है तो मैं कि यहां पर क्लिक करूंगा जैसे ही मतलब दूसरी बार में अगर जरो टक पो लूँ या पर कोई चार्ट खोलूं तो ऐसे ही मुझे एक स्क्रीन वापस आ जाएगी जो मेरे सेव टेम्बलेट है जो मैंने आटमेटिकली ओपन करना है तो वह ओपन हो जाएगा अगर आप डिलिट करना चाहते हो और यहां पर क्लिक कर सकते हो ठीक है अब बात कर लेते हैं सेव की सेले हम तूल्स को देख लेते हैं बात में मैं आपको बताऊंगा सेव क्या है और जैसे यह हो गया आपको ट्रेंड लाइन अगर कुछ नहीं है तो आप कर को करेए और अखिर अध्या है करना है आप करना तो यहां पर करना यहां आप करका यूब्लड करना है तो यहां पर क्लिक करकर आपका याफ़IGHल करका इसको है ओस exaggerate करना यह कोपी करके आप से डूसरे चाहर में बूसित कर सकते हो क्लोन और कपी में यह डिफ्रेंस होता है कि लोन आपको एक ही चाहर में उपर हो जाता हुआ आप जैसे डिलिष करने के लिए मैंने यहां प्लिक कर लिए और भी आप अगर प्रेंड लाइन साफ के इसाफ से एक्स्टोर कर सकते हो मैं आपको बेजिक की सिखा होगा यह वीडियो में दूसरा हो गया फिपो नाची भी आपको एक्सेस हो जाएगा इधर पे ऐसे करके आप कर सकते हो यह बेजिक इंडिकेटर जो मैं यूज करता हूं काफी कॉंपलेक् करना करना है तो यह फेzek ब्रस कोश बीदु करना थो यहां पे अंगे सुआ है परências तो आपको जेना के अर्थ खीजसेंगे अपने इसाफ से विए इसको रोटेट भी कर सकते हूं पर जिसेएब और दूसरा यूश्तेंस यहां पर मैं कुछ ट्राइंगल पैटिंस डेख रहा हूं तो यह ऐसे करके आप ऐसे करके यह ट्राइंगल भी एनलेसिस के लिए यूज कर सकते हो कि अगर ड्रेक आउट मुझे अनलेसिस करना है ठीक है तो अगर आपको कुछ अगर आपको मेजर करना है कि कहां तक मेरा टार्गेट है जैसे अगर मैं अगर कंविंच हो कि जस्ट डाइल इडर से जाके 200 मुविंग एवरेज को टुछ करेंगा तो मैं बस इदर से क्लिक करूंगा और यह हो गया इतने का टार्गेट 18% जो भी इमेजनेबल आपको बता चल गया और यह अगर आप ऐसे होरिजॉंटल ही खीचते हो तो आपको नमबर अफ डेस में मिल जाएंगे उपर और कितना है कितने बार आपको एस्टिमेटी लगेंगे यह सारे आप देख को ठीक ही सिर्फ्र यूंब करना था प्रॉम करना तो आप जूंब का टूल रिःटी तो यह इतना जों हो गया ताले आंगा करना और यह आपको बताएंगे अगर आपको सारे द्राइंग जो मैंने अभी किये अगर वह आपको हाइल करना है तो अगर मैं चाहता हूं कि जैसे यह ट्रेंड लाइन वापस में इसा प्रॉपल लगाँ इधर से इधर अगर मैं यह चाहता हूं कि नेक्स ताइम जब यह ओपन हो तो मुझे ऐ कि यह को स्थीख दाइंट तो मैंने अगर यह फूरा टेंपलेट मुझे सेव करना है कि मुझे अभी शॉर्ट करना नहीं है जब यह ट्रेंड लाइन नीचे ब्लॉक होती है तभी मुझे शॉर्ट करना है तो मैं चाहां करूंगा इधर आके सेव लियार्व लिए किज़र सेव करूंगा ताकि नेक्स टाइम जब मैं फिर्वधा ओपन करूँ और मुझे यही एक लेयाउट जो ड्रॉइंग्स है मुझे यही हाल में चाहिए यही टाइम फ्रेम पे तो यह मैं एक्सेस कर सका हूँ जैसे मैंने और भी स्लॉक्स की सेव की हुए है मैं आपको लिखाऊंगा जैसे यह एक्सेल टैक्की मैंने पुरानी एक सेव की हुए है तो ऐसे आप एक्सेस कर सकते हो अपनी और यह आपकी इंडिकेटर भी सेव कर लेका जैसे लास्ट टेंपलेट आपने जो भी यूज किया है तो आपके मसेडी वगरा जो भी चाहिए तो यहां पे एक कैमेरा बटन भी है तर्लो स्केंट चाहिए अगर आपको कुछ बिलिट करना है स्पेसिपिकली यहां पे तो आप रिमूव ऑल ड्राइंग्स मतलब जो भी आप रेंड लाइन वगर ड्रॉप करते हो कोई ज़री रिमूव होगी अगर करना है सब्सक्तर है जैसे इसको मुझे रिम करना है तो मैं यहां पे आपको कॉपी करना है कि करना है dose नीशक्र Copy करको या फिर अपने इससाफ से अगर आप में सब्सक् relação की लेयाउट वे तो आप ऐसे कर गे ले आउट भी दो स्टॉक एक साब देख सकते हो इसे आपको ऐसे अपने स्ट्विन की साइज की साफ से आप कोई भी स्ट कर सकते हो तो तलिए दोस्तों थैंक यू फो वाचिंग अगर आपको यह बिगनर वीडियो अश्य लगता है तो प्लीज लाइक करो जैसे मैं एक मोब वीडियो बने प्लीज कमें लिख दीजेगा थैंक यू फो वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक वीडियो